दो मासूम बालिकाओ से गलत कृत्ते करने वारे नराध्धम की बस्ती की घुसाई भीट ने जम कर धनाई कर दी नराध्धम ने पहले सहली को बंधक बनाया उसके बाद बालिकाओ के साथ दुश कर्म किया घटना शनिवार को दिन धाड़े कलमना थाना अंतरकत हुई घटना से कुछ समय के लिए तनाव बना रहा प्रकरन दर्ज हुआ और आरोपी को गिरपतार किया गया है मिली जानकारी के अनुसार आरोपी डोलचन चावान उम्र 55 साल है घटना वाले दिन दो पैर दो बजे पडोस में रहने वाले बारह वर्षिय बालिका और उसकी हम उम्र सहली खेलने के बहाने डोलचन उन्हें घर के बाजू में बने शेड में ले गया शेड में ले जाने के बाद पीडित बालिका की सहली के हाथ पैर रसी से बांदिये तता मूँ पर पट्टी बांदी पच्छात उसने बालिका से दुशकर्म किया बालिका का शोर सुनकर उसकी मा वहाँ पर पहुची शर्मसार करने वाला द्रिश्च देईक उसके पैरोतले से जमेन खिसक गई उसने चपल से डोलचन को पीटना शुरू किया शोडशा रावासुन कर बस्ती के लोग जमा हो गए और उन्हें ने भी डोलचन को घेर लिया और उसकी जम कर धोनाय कर दी इस नाव डोलचन द यादवरा चाववान ताने त्या मुलीन ना खेर्णे चा बहाने ने तैचा घराचा बाजुलाच एक खोली आहे तिते ग्यों गेला आणि तनना तिते बंधग बनाओं तेंचा डुवाया बरमगरे पट्टी बांदून जुडवा गेम खेऊ या उद्द पुलीस नित्तुरन मौके पर पहुश कर लोगों के चंगूल से किसी तरह डोलचन को मुक्त किया और थाने ले गए प्रकरन दर्शकर आरोपी को गिरफतार किया गया डोलचन मतुरी करता है परिवार में पत्नी बेटा बहु है इस मामले के आगे किचार्च पुलीस कर रही है कैमेरा परसन अखिलेश भारतवाज के साथ इशाहटवार की रिपोर्ट बीसियन यूज नाकूर